Series with deep में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम एक्सप्लेन करने वाले हैं the ark season 1 के एपिसोड नंबर 7 की कहानी को। दोस्तों, इसके सारे प्रीवियस एपिसोड को हमने एक्सप्लेन किया हुआ है और उन सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। एपिसोड 7 की शुरुआत में हमें पता चलता है कि इन लोगों के सामने the ark 3 नाम का कोई एक और स्पेसशिप आ चुका है। गार्नेट उससे कम्युनिकेट करने की कोशिश करती है, लेकिन सामने से कोई रिस्पॉन्स नहीं आता। लगभग एक घंटा बीत जाता है। कैप्टन ब्राइस और एवा उस स्पेसशिप के करीब जा रहे हैं और उन्हें पता चलता है कि उस स्पेसशिप के अंदर U-238 अभी भी अपनी पूरी मात्रा में है, लेकिन फिर भी यह स्पेसशिप यहाँ पर क्यों खड़ा है। साथ ही इन्हें पता चलता है कि इस स्पेसशिप पर किसी का हमला हुआ है और यह वैसा ही हमला था जैसे इनकी स्पेसशिप पर भी हुआ था। लेन भी गार्नेट के पास होता है और उससे माफ़ी मांगता है, बोलता है कि तुम सच में अच्छी हो, मैंने तुम्हें जज किया था और तुमने एक नहीं दो दो बार हमारे लोगों की जान बचाई है, इसके लिए मैं तुमको thank you बोलता हूँ। ब्राइस भी उस शिप से वापस आ चुका है। गार्नेट फैसला करती है कि हम दोबारा से उस शिप पर जाएंगे, लेकिन अब की बार हम उस शिप के अंदर जाएंगे और पता करेंगे कि आखिर वहाँ पर क्या राज है। ब्राइस बोलता है कि मैं अपने लोगों के साथ वहाँ पर जाऊँगा। एवा उसे जाने से रोक रही है। वह बोलती है कि तुम वहाँ पर मारे जाओगे। ब्राइस बोलता है कि मरना तो है ही, चाहे इस स्पेसशिप पर मरो चाहे उस स्पेसशिप पर मरो, और अगर तुम मुझे मरते हुए नहीं देखना चाहती तो तुम मेरे साथ आ जाओ। वहीं गार्नेट जहाँ पर होती है ब्रिज के ऊपर, वहाँ पर कैट आ जाती है और वह गार्नेट से बोलती है कि मुझे पता चला है कि हमने एक दूसरे स्पेसशिप को देखा है। साथ ही बोलती है कि एक स्पेसशिप में मेरी दोस्त भी थी, मैं यह देखना चाहती हूँ कि मेरी दोस्त इसमें है या नहीं। गार्नेट बोलती है कि यह ब्रिज है, यह देखने की जगह नहीं है, तुम्हें दूसरे कमरे में होना चाहिए। इसीलिए कैट यहाँ से गुस्से में चली जाती है। जब वह यहाँ से जाती है तब उसे अंगुस मिलता है। अंगुस गार्नेट के लिए एक पौधा लेकर आया है। कैट बोलती है कि मुझे पता है कि तुम्हारा गार्नेट के ऊपर क्रश है, लेकिन तुम्हें एक बार अपने ऊपर देखना चाहिए, वो तुमसे एज में भी बड़ी है, इसीलिए तुम उसके साथ पैचअप करो जो तुम्हारी एज का हो। वहीं ब्राइस भी कुछ लोगों को अपने साथ लेकर आर्क 3 पर पहुंच चुका है, लेकिन ये लोग देखते हैं कि यहाँ पर बहुत सारे लोग मर चुके हैं। एवा पता लगाती है और बताती है कि शायद किसी ने यहाँ पर लाइफ सपोर्ट सिस्टम को बंद कर दिया था, जिसकी वजह से दम घुटने से सभी लोग मरे हैं। वह यहाँ पर लाइफ सपोर्ट सिस्टम को दोबारा से चालू कर देती है और ये सभी अलग अलग दिशाओं में जाते हैं ताकि किसी जिंदा इंसान को ढूंढ सकें या इन्हें काम का कुछ मिल जाए। एवा और ब्राइस यहाँ स्लीपिंग चैम्बर को चेक करने लगते हैं, लेकिन वे लोग देखते हैं कि यहाँ पर स्लीपिंग चैम्बर है ही नहीं। गार्नेट को हैरानी होती है कि उन्होंने आर्क 3 से स्लीपिंग चैम्बर को क्यों हटाया। वहीं लेन भी यहीं पर होता है, जो ब्रिज के ऊपर कंप्यूटर फाइलों को चेक कर रहा है, लेकिन यहाँ सारे दरवाजे अचानक से बंद हो जाते हैं और जो जहाँ पर होता है वहीं पर फंस जाता है, लेकिन लेन वहाँ से किसी तरह से निकल जाता है। लेन देखता है कि स्पेसशिप पर एक और इंसान है। लेन इस इंसान का पीछा करता है और जब उसे पकड़ लेता है तो उसे पता चलता है कि यह एक लड़की है और लेन इस लड़की से बोलता है कि तुम यहाँ पर कर क्या रही हो, अकेली तुम ही जिंदा कैसे हो। यह लड़की बताती है कि मैं यहाँ पर अकेली जिंदा नहीं हूँ, 7 लोग मेडिकल स्टोर में भी जिंदा हैं, लेकिन ब्राइस और एवा मेडिकल स्टोर पर ही होते हैं। वो बताते हैं कि यहाँ पर कोई जिंदा नहीं है, 7 लोग ज़रूर हैं लेकिन वो ओवरडोज की वजह से मर चुके हैं। इन लोगों के साथ फेलिक्स भी आया था। उसे पता चलता है कि यहाँ पर रॉबर्ट की बॉडी भी है। रॉबर्ट फेलिक्स का हस्बैंड होता है। इसी बात से वह रोने लगता है और बोलता है कि शायद मेरी बेटी कैथरीन भी यहीं पर होगी। लेन ने जिस लड़की को अभी अभी पकड़ा है उस लड़की का नाम कैली होता है। कैली बताती है कि रोस नाम का मेरा दोस्त अभी भी जिंदा है। जब लेन कैली के साथ रोस नाम के लड़के को देखने के लिए जाता है तो वह लड़का बेहोश होता है। ये लोग यहाँ से दरवाजों को किसी तरह खोल लेते हैं और कैली और रोस को लेकर आर्क 1 पर आ जाते हैं, जहाँ पर आते ही संजीवनी सबसे पहले रोस का इलाज करती है, लेकिन रोस की दिल की धड़कन रुक जाती है, जिससे वहीं पर वह मर जाता है। कैली इस बात से टूट जाती है। फेलिक्स कैली के पास आता है और वह बोलता है कि आर्क 3 पर मेरा हस्बैंड था, क्या उसने कभी मेरे बारे में बात की? कैली बोलती है कि शायद तुम्हारा नाम फेलिक्स है, उसने तुम्हारे बारे में बात की थी और वह तुमसे बहुत प्यार करता था। फेलिक्स बोलता है कि उसने मेरी बेटी कैथरीन का जिक्र किया। कैली बोलती है कि उसने तुम्हारी बेटी का जिक्र कभी नहीं किया। बाद में कैली को लेकर इन सभी की मीटिंग होती है और कैली से पूछा जाता है कि सभी आर्क एक साथ चले थे तो तुम लोग वहां पर सबसे पहले कैसे पहुंच गए? कैली बोलती है कि हम लाइट स्पीड की गति से गए थे। कैली की इस बात पर कोई यकीन नहीं करता और वह बोलती है कि लगातार लाइट स्पीड की गति से जाना इम्पॉसिबल है। कैली यहाँ पर मैडॉक्स का नाम बताती है और बोलती है कि हम उसकी मदद से लाइट स्पीड की गति से चल रहे थे। लिन बोलता है कि आर्क 1 और 3 मिल गए, लेकिन आर्क 2 कहाँ पर है? कैली बोलती है कि आर्क 2 को भी लॉन्च किया गया था, उसे भी लाइट की स्पीड से गति मिली थी, लेकिन इतनी तेज गति को वह सहन नहीं कर पाया और पूरा स्पेसशिप एक गैस में बदलकर बर्बाद हो गया। उसमें मेरे दोस्त भी थे जो मारे गए। गार्नेट कैली को बोलती है कि तुम यहाँ पर सेफ हो, यह तुम्हारा ही घर है। गार्नेट यहाँ पर कैट से भी मिलती है और बोलती है कि आर्क 3 के पैसेंजर की लिस्ट मेरे पास है, तुम देख लो इसमें तुम्हारे दोस्त थे या नहीं। कैट बोलती है कि इनमें से मेरा कोई दोस्त नहीं था, शायद वो किसी दूसरे स्पेसशिप पर होंगे। लेकिन कैली यहाँ पर आती है तब आर्क 1 के सभी यात्री कैली को घेर लेते हैं और उससे सवाल जवाब करने लगते हैं कि तुम अकेले जिंदा कैसे रही, पृथ्वी पर जीवन कैसा है और तुम सबसे पहले यहाँ पर कैसे पहुंचे। तब कैली इन सभी को बताती है कि जब हमने पृथ्वी को छोड़ा था तब कुछ देशों पर बाढ़ आ चुकी थी, वो सारे के सारे देश जलमग्न हो चुके थे। कुछ लोगों ने पहाड़ों की ऊंची चोटी पर जाकर शरण ली और अपनी जान बचाई, लेकिन कुछ देश ऐसे भी थे जहाँ तापमान बढ़ गया और आग लग गई। वहां मैंने जिंदा लोगों को जलते हुए देखा है। धरती के ऊपर मानव सभ्यता लगभग खत्म हो चुकी है, अब जो भी कुछ बचा है केवल हम ही इंसान बचे हैं। गार्नेट फैसला करती है कि आर्क 3 पर जितनी भी काम की चीज़ें हैं हम उसे यहाँ पर ले आएंगे, साथ ही हम मैडॉक्स को भी यहाँ पर लाएंगे ताकि हम भी यहाँ से लाइट स्पीड की गति से निकल सकें। और वह अंगुस और एलिजिया इन दोनों को काम सौंप देती है कि आर्क 3 की वीडियो की जांच करो और यह पता लगाओ कि आर्क 3 की हालत ऐसी क्यों हुई है। बाकी कुछ लोग आर्क 3 पर चले जाते हैं जहाँ से काम की चीज़ों को अपनी स्पेसशिप में लाते हैं, जिसमें कुछ दवाइयाँ भी होती हैं। लेकिन इसी आर्क 3 पर फेलिक्स को अपनी तलवार मिल जाती है। उसे समझ नहीं आता कि मेरी तलवार यहाँ पर कर क्या रही है। आर्क 3 पर कुछ गन भी होती हैं। फेलिक्स इन गन्स को इस स्पेसशिप से बाहर भेज देता है।
फेलिक्स के पास कैली होती है। वह उससे बोलता है कि ये गन्स हमारे लिए खतरनाक साबित हो सकती हैं, एक बुलेट पूरे स्पेसशिप को ख़त्म कर सकती है, इसलिए मैंने इन्हें यहाँ से बाहर भेजा है। लेकिन हम देखते हैं कि कैली ने एक गन चुपके से अपने पास रख ली है, लेकिन इस बात का फेलिक्स को पता नहीं चलता। कैली यहाँ फेलिक्स से बोलती है कि मैंने तुमसे झूठ कहा था, रॉबर्ट जब अपनी बेटी के साथ धरती पर था तब वहाँ पर भगदड़ मच चुकी थी, जिसकी वजह से तुम्हारी बेटी मर चुकी है। मैं ये बात तुमसे छुपाना चाहती थी, इसके लिए मैं माफ़ी चाहती हूँ। वहीं एंगुस और एलिसिया भी आर्क 3 के वीडियो को देखने लगते हैं। ये सारे वीडियो इनक्रिप्टेड होते हैं, लेकिन एंगुस और एलिसिया किसी तरह इन वीडियोज़ को देखने लगते हैं। ये एक वीडियो को प्ले करते हैं। यह वीडियो आर्क 3 पर हमले से ठीक पहले का है, लेकिन ये लोग देखते हैं कि इन्हीं की स्पेसशिप की तरह दिखने वाला एक स्पेसशिप आता है और उसने आर्क 3 पर हमला कर दिया, जिससे आर्क 3 की आज ऐसी हालत हुई है और जिसने हमला किया वह आर्क 15 था। इस बात से ये दोनों डर जाते हैं। वहीं एवा और ब्राइस भी मैडॉक्स तक पहुंच जाते हैं और इस मैडॉक्स को निकालकर अपनी स्पेसशिप में ले जाना चाहते हैं, लेकिन जैसे इस मैडॉक्स के वायर को बाकी सिस्टम से अलग किया जाता है, इस स्पेसशिप के सारे दरवाजे बंद हो जाते हैं और इसमें टाइमर सेट हो जाता है 5 मिनट का, मतलब यह स्पेसशिप 5 मिनट बाद अपने आप को डिस्ट्रॉय कर लेगा। इस बात से ये दोनों बहुत ज़्यादा डर जाते हैं। गार्नेट को इस बात का पता चलता है तो वह भी डर जाती है और इस बारे में कैली से पूछा जाता है, लेकिन कैली बोलती है कि मुझे कुछ भी नहीं पता। गार्नेट बोलती है कि तुम इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में काम करती थी, तुम्हें इसके बारे में पता तो होगा ही। कैली बोलती है कि इसके बारे में मुझे कभी नहीं बताया गया। इसलिए ब्राइस और एवा को लगने लगता है कि शायद ये पल उनके आखिरी हैं और इसके बाद वो जिंदा नहीं रहेंगे, इसीलिए ये दोनों एक दूसरे के करीब आना शुरू हो जाते हैं। तभी लेन इन दोनों को एक पासवर्ड बताता है और बोलता है कि इस पासवर्ड की मदद से इसका टाइमर रुक जाएगा और यह स्पेसशिप सेल्फ डिस्ट्रॉय नहीं होगा। लेकिन तब तक कुछ ही सेकंड बचे थे, लेकिन लेन द्वारा बताए गए पासवर्ड को एवा इसमें डाल देती है और यह स्पेसशिप सेल्फ डिस्ट्रॉय होने से रुक जाता है। लेकिन गार्नेट देखती है कि लेन तो यहाँ पर है ही नहीं। वहीं हम लेन को देखते हैं जो विलियम ट्रस्ट के पास है और उसे thanks बोलता है कि तुमने स्पेसशिप को बचा लिया। विलियम ट्रस्ट बोलता है कि मैं यहाँ पर क्यों हूँ और आखिर मैं इस स्पेसशिप तक पहुँचा कैसे। और इसी के साथ यह एपिसोड यहीं पर पूरा हो जाता है। उम्मीद करते हैं एक्सप्लेनेशन आपको पसंद आई होगी। आपसे मुलाकात होगी लेटेस्ट वेब सीरीज़ के साथ। तब तक खुश रहिए और अपना ख्याल रखिए। Thank you for watching.